ये है Cinder यानी कि खंगड़। ये मुझे कहाँ से मिला है, मैं इसको किस तरीके से तैयार करूँगी और इसमें plants कौन से लगा सकते हैं, कैसे लगा सकते हैं, सब कुछ आज के वीडियो में है। तो फ्रेंड्स बने रहिए। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. तो फिर मैं तैयारी भी करती जाती हूँ और इसके बारे में इंफॉर्मेशन भी देती जाती हूँ, दोनों साथ साथ। तो फिर वीडियो पर तो बने रहना ही पड़ेगा, स्किप मत कीजिएगा। अगर आपको शौक़ है नई नई चीज़ें अप्लाई करने का, अपने plants के लिए आजमाने का, वक्त के और हालात के हिसाब से, जैसे कि आजकल मिट्टी बिल्कुल मिल नहीं रही है, तो फिर Cinder ऐसा मीडिया है, Soil less midea है ये, कि इसमें आप plants को ग्रो कर सकते हैं। कुछ कमियां भी हैं और कुछ फ़ायदे भी हैं, मैं दोनों डिस्कस करूंगी। तो तैयार करने के लिए आप देख, इसमें कभी भी plants को ऐसे ही लाकर ना लगाइएगा। इसको आपको पहले कुचल लेना है, इसके साइज़ को आपको छोटा-छोटा बना लेना है और इतना छोटा बिल्कुल कि इसमें plants टिक सके, बड़े-बड़े ढेले नहीं होने चाहिए। और फिर साथ में इसको वॉश भी करना है। ऑनलाइन आप इसको परचेज़ करेंगे तो वॉश्ड मिलता है, वो धुला हुआ मिलता है, साफ़ किया हुआ मिलता है। लेकिन ये जो आप लाते हैं लोहार की शॉप से या किसी होटल से, तो फिर आप इसको धोकर इस तरीके से कुचल कर छोटा-छोटा बना लीजिए और काफ़ी टाइम तक इसको धोइए। इसके अंदर राख होती है और वो राख आपके plants को नुकसान कर सकती है। ये पत्थर के लोहे को जलाकर बनाया जाता है, कुछ जल भी चुका होता है, कुछ पूरा राख बन जाता है, कुछ टुकड़े पार्टिकल्स बचे रह जाते हैं और कुछ पार्टिकल्स इसमें लोहे के भी मौजूद होते हैं, इसलिए वो राख को यूज़ नहीं करना है। देखिए मैंने इसमें भर कर रख दिया तो वो जो राख इसके अंदर थी वो नीचे बैठ गई। इसी तरीके से अगर वो बैठ जाएगी तो वो पानी को काफ़ी जमा कर लेगी और जिससे कि रूट्स जड़ें पौधे की सड़ सकती हैं। इस वजह से इसको वॉश करना है, राख को निकालना है, उसके बाद ही इसको अप्लाई करना है। तो फिर मैंने इसको भी देखिए धो देते हैं, इसको बार-बार धो देते हैं। मैंने इसको छान लिया है, दो दिन से ये भीगा हुआ था पानी के अंदर और फिर मैंने इसको अभी छान लिया है। छानने के बाद इसमें हम बार-बार पानी डालेंगे ताकि राख जितनी भी है वो धुल जाए और बहुत साफ़ सुथरा सा ये Cinder हो जाए। तो छन्नी में मैंने छान लिया। छन्नी में वो एक कैप रखा हुआ है, उसमें एक टूटी हुई छन्नी है तो वहाँ से निकल जाते हैं इसके टुकड़े। इस वजह से ये अब एक आइडियल, अ, इसका साइज़ है Cinder का। और देखिए राख कितनी तेज़ी से ये बैठती है, जमा होती है, इस वजह से इसको हटाना बहुत ज़रूरी है। और उसके बाद इसमें जो निकलता हुआ पानी है उसको भी आप plants में बिल्कुल नहीं डालिएगा, उसको फेंक दीजिएगा। हो सकता है कि उसमें कुछ फंगस हो या नुकसान करने वाले पार्टिकल्स हो या फिर केमिकल्स हो, तो फिर आप उनको साफ़ कर दीजिए और पौधों पे पानी को अप्लाई ना कीजिएगा। आप ये देखिए साफ़ हो गया और इसमें अब हम plants लगाएंगे। तो इससे पहले हमें इसको सुखाना पड़ेगा। तो मैंने काफ़ी दो या तीन पानी से इसको फिर दोबारा दोबारा धो देती हूँ। जितनी भी महीन महीन सी राख है वो निकल गई है, इस पानी के अंदर आ गई है। इस पानी को फेंक देंगे और इसको सूखने के लिए धूप में रख देंगे। एक दिन या दो दिन तक आप इसको धूप में रखिए ताकि ये बहुत अच्छे से बिल्कुल प्यारा सा धुला सा तैयार हो जाए। अभी इतना अच्छा लग रहा है, मुझे नए नया एक्सपीरियंस हो रहा है इसमें लगाने का। फ़र्स्ट टाइम मैं इसको लाई हूँ और फ़र्स्ट टाइम इसको जो मैं तैयार कर रही हूँ। तो एक कंटेनर ले लीजिए, कोई भी कंटेनर, उसमें ड्रेनेज होल काफ़ी अच्छे होने चाहिए। और फिर उसमें आपको मोरंग के कुछ मोटी बजरी होती है उसे नीचे डाल दीजिए या फिर कंकड़ ड्रेनेज होल पर रख दीजिए। और उसके बाद इस Cinder को कंटेनर के ऊपर डाल दीजिए। आप इसमें चाहें तो कुछ चीज़ें मिला सकते हैं और चाहें तो खाली भी Cinder को इस्तेमाल कर सकते हैं। Cinder में मैं यहाँ पर नीम खली मिला रही हूँ, आप फंगिसाइड मिला लीजिए और वर्मी को कंपोस्ट आप सिर्फ दस परसेंट मिलाइएगा, ज़्यादा नहीं। और Cinder में मॉइस्चर होल्ड करने की काफ़ी कैपेसिटी होती है, लेकिन मौसम के हिसाब से भी इसका अपना चलता है। तो फिर वो वीडियो मैं किसी दिन आपके साथ और शेयर कर लूँगी। अभी तो मैं सिर्फ तैयार करके इसमें किस तरीके से प्लांट लगाना है वो दिखा रही हूँ। तो इसमें आप गुलाब को, सकलेंट्स को और कैक्टस को, अडेनियम को, ऐसे plants को इसमें लगा सकते हैं क्योंकि इसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये मैं लाई हूँ यूफोरबिया इनगेंस की कटिंग और इसी को मैं इसमें ग्रो कर रही हूँ। असल में ये जो Cinder होता है ना, ये ज़्यादा पानी अपने में जमा करके नहीं रखता है, इसमें फंगस की भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, इसी वजह से इसको यूज़ किया जा रहा है, इतना ट्रेंड बढ़ता चला जा रहा है। तो हम वाटरिंग कर देते हैं तो जो कुछ भी पार्टिकल्स बचे होंगे राख वगैरह के वो इसमें से निकल जाएंगे। इसमें अपने न्यूट्रिएंट्स कुछ भी नहीं होते हैं, तो plants को चलाने के लिए इसमें न्यूट्रिएंट्स ऐड करने होते हैं। तो फिर सक्लेंट्स वगैरह को इतनी ज़्यादा ज़रूरत तो नहीं होती है, लेकिन अगर आप गुलाब वगैरह लगा रहे हैं तो आपको वर्मी कंपोस्ट और भी चीज़ें मिलाकर ऐड करते रहना पड़ेगा। और ये इसको मौसम के हिसाब से बहुत ध्यान देना पड़ेगा, बहुत जल्दी जल्दी सूखता है, ज़्यादा गर्मी में पानी देना पड़ेगा और बहुत सर्दी में पानी ज़्यादा नहीं देना पड़ेगा। तो फिर इसकी बहुत बड़ी सी इन्फॉर्मेशन है, लेकिन फ़िलहाल अगर आप अभी तक नहीं लाए हो और आपको नया शौक़ लगता है गार्डनिंग में नई नई चीज़ें अप्लाई करने का, तो लेकर आइए, इस तरीके से plants लगाइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।